सेशन की रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गई है अब आते हैं हम लोग GBP INR ठीक है न जाहब आप GBP INR में ट्रेडिंग करते हैं तो सबसे पहले उसको समझने की कोशिश करेंगे कि TVP INR में आप किस तरीके से ट्रेडिंग करोगे कितने दिन के लिए स्विंग ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो एसा नहीं है कि पतलग के कितने ट्रेम रूपना पड़े हो तो लिमेट की कोई प्रोब्लेम नहीं है लेकिन लोंग ट्रम यू में किया है इसमें थोड़ा ज्यादा हो मूव वो मिल सकते देखें लॉंग ट्रम मूव के लिए ना सर आप एक घंटे का चार्ट फालो करो एक घंटे का चार्ट थोड़ा सा जब आप लॉंग ट्रम वाले चार्ट पर आते हो या लॉंग ट्रम आप स्विंग या ऐसा कुछ करना चाहते हो तो वहाँ पर आपका जो है पेशन्स आपको अगर मार्केट देखे सर एक पढ़ाई वह होती है जिसमें आप कैंडलिस्तिक पैटर्न को देखके ट्रेड लेते हूं है ना वह मैं जल्दी किसी को बताता ही नहीं क्योंकि उसमें ऐसा कुछ बताने के लिए है भी नहीं है ना आप इसमें दो चीन चीजों का मिक्स करके आप मैं बता रहा हूं आप मैं क्या वर्ड यूज करूं उसके लिए कि मतलब इतना पैसा बन सकता है कि आप कंफ्यूज हो जाओगे इसको खर्च कैसे करना है और रखना कहां है है ना इतना पैसा बनता है तो अब आप देखो यह एक घंटे का चार्ट एक घंटे के चार्ट पर आपको लिवल्स मालूम होने चाहिए पहली बात मार्केट के है ना मतलब किन लिवल से मार्केट नीचे जा सकता है और किन लिवल से मार्केट उपर जा सकता है में नी तो आपको यही मालूम होना चाहिए सारा गेम इसी का है पहली बात तो आपको लेवल स्वाइब होना चाहिए यह जो मैं आपको बता रहा हूँ GBP IANR में बता रहा हूँ लेकिन यह हर जगह अपलाई देखे मैं आप लोगों को कोई भी चीज बताता हूँ sir तो वो आपका इंडेक्स में Nifty में Bank Nifty में Fin Nifty में Stock में Stock के CP मतब स्टाक के फिर Option में भी ठीक है जी Stock का Option में हो गया Intra Day में Intra Day में Swing में आप भी मैली Swing का पूछ रहे हूँ पोजिशनल में और पोजिशनल के बाद क्या आ गया इंट्राडेस, स्विंग, पोजिशनल और इन्वेस्टमेंट में जो चीजें मैं आपको बताता हूँ वो चीजें इतनी सारी चीजों का मानक पूरा करती है इतनी सारी चीजों का स्टेंडर्ड पूरा करती है ठीक है सर तो जो चीज मैं आपको कहीं पर भी कोई बी एन में बता रहा हूं मैं और किसी भी मुद्रा में बता रहा हूं मैं गोल्ड में बता रहा हूं मैं सिल्वर में बता रहा हूं मैं नेचुरल गैस में बता रहा हूं अभी देखे कल मैंने निच्रोल गैस का ट्रेट दिया था कितना भागा है वो देख रहे हैं न आप लोग आपको लगा के दिखा देता हूं निच्रोल गैस को कल मैंने यहां कहीं आसपास दिया था देखो सर कहां है आज अब देख रहां सर निच्रोल गैस के एक लॉट में नियर बॉट बारसो तेरा सो रुपए का प्राफिट होता है सर एक डिजिट में आप पकड़ो जैसे एक से दो होगा तो तेरा सु रुपए होता है नियर बॉट हो 奶ish bilmiyorum लुट दिया जर दो सब्सक्नाहेंग एक सो टिराने में प्लस करने वाव साथ इदर है साथ सद्धरोगा स्ट्रोग प्यूंत質 token लुक्ष अच्ट सब्सक्रास कर Soon अब लाइब मेंगत system III सी ज़ुग टो टो की थिद्च को सब्सक्राइब कर जार कि मेरे मित्र बहुत सिंपल है लोग फालतु में इसको कॉम्प्लिकेटिट बना के रखें हैं लोग फालतु में लोगों को प्योकूफ बना जा रहे हैं बता दो ना मार्केट ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा आदमी अपना कर लेगा अब देखे इसका स्टॉप लॉस कहां था सर्थ स्टॉप लॉस इसका यहां पर आपकी इंट्री थी 192 के आसपास और 190 के आसपास आपका दो पॉइंट का स्टॉप लॉस था दो पॉइंट का स्टॉप लॉस मतलब कितना बाराग दुनी 2400 रुपए 2400 रुपए का रिस्क था सर और 24,000 का रिवार्ड है है की नहीं सर बताओ एक लॉट में अगर आपने इसका बाई किया है तो एक लॉट अगर आपने बाई किया है तो इतना रिस्क रिवार्ड है सब कोई मतलब आगे पीछे उपर नीचे कोई देखने वाला ही नहीं है मैं सब तो फो आते हैं इस पे जीङएपी अईनर क waktu अनरपे जो आपका इसु है जो आपका चलेंज आ रहा है जीड़ी ओऊ नर में ट्रेड करने बें काय इसारों को डिलेट कर देता हूं तो बड़े टाइम फ्रेक्पर मतलब क्या होता हैं कि बड़ाल इतना बड़ा नहीं कि मतलब लाख रुपएका इस्टाप लॉष है तैंछ पर आप अंधिकल देखे रखा तो ये भी आपको बहुत बड़ा पैसा देगा बहुत बड़ा पैसा देगा सर सम्हाल ही नहीं पाओ अच्छा आप बताओ थोड़ा सा मेरे को आइडिया दो कि अगर आपने इसको यहां से जस्मीन जी मेरे को आइडिया देना यहां से और यहां तक अगर पकड़ा होता तो इसमें आपके कितने रुपए बनते एक अंदाजा एक लॉट से जो भी आप करते हो मिनिमुम यहां से एक सो तीन से गया है एक सो पाच तो एक लोट से तो नहीं में तो 10 लोट से करता हो लेकिन पर लोट है उसमें 2 रुपए मिलते तो 2000 रुपए सिस्टो में बोल रहा है मैं थेकिसर मैं यह बोल रहा हो इसमें हे थे एक सर्फोर में करता हूं चालीज ऊजर रुपए का इंवेस्मेंट होता है 1-2 दो दो ने 10 लोट से करता हूं कम से कम क्योकि इत्ना कोई खते हिरением से हमकोų इस धरा से तो अगर आपका confidence है तो आप इसमें भी बहुत बड़ा पैसा बना सकते हूँ बहुत बड़ा पैसा बना इसमें तो ये चीज है थोड़ा सा आपको एक चीज ये रखना है कि इस ताइप की market में जैसे foreign market जितने भी होते हैं foreign market में आपको degree का ध्यान रखना है कि मार्केट कितने degree पर चल ला है मार्केट हमेशा 30 degree अप पर होना चाहिए जो आप degree देख रहा हो ना आप किसी भी support resistance एगर market को कर रहे हो जैसे यह आपका यहां से degree बन रहा है यह जो degree बन रही है न सर इसका पूछाता है नहीं यह पता लग आता है सर जब धीरे धीरे ट्रेडिंग करने लगते हो ना तो पता लग आता है जैसे अब देखिए अब देखिए simple analysis क्या करती है अगर आपने इस दिन trade क्या होगा एक घंटे पर तो आपने यहां पर trade ले लिया यहां कहीं आज पास ट्रेड ले लिया इसी के नीचे 50 की moving average के नीचे आपका इस तो अप्लास हो गया ठीकर साब मैं थोड़ा से चार्ट को बढ़ा कर देता हूं तो और अच्छे समझ में आ जाएगा यह जो मैं आपको बता रहा हूं हर market में चलेगा ऐसा नहीं मैं GPP INR पर बता रहा हूं तो GBP INR में चलेगा कहीं पर भी कुछ भी लगा दो मैं जो बता रहा हूं वो आपको universal है एसा नहीं GBP INR के लिए अलग system है और bank निफ्टी निफ्टी है सबका system एक है सबका एक ही system है, तो system क्या है, profit बड़ा profit, total loss सबका system एक ही है यह आपका P हो गया और यह आपका L हो गया सबका system एक है सबका, आपको कहीं और कुछ करना ही नहीं है क्योंकि मैं आपको ऐसी ऐसी चीज़े बता रहा हूँ जर यूट्यूब पर ऐसी ऐसी चीज़े पढ़ी है जिनको फालो करके आप कुछ भी कर सकते हो जर आप उसे मतलब कुछ भी बना सकते हो मेरे यूट्यूब पर ऐसी ऐसी चीज़े पढ़ी हूँ बशर्थे आपको मतलब कितना समझ में आता है या कहीं कोई पॉइट नहीं समझ में आया था आप उसको पूछ लो यह वाला कैसे होता है आपने यहाँ पर ट्रेड ले लिया यहाँ पर देख लिए यहाँ दख्य कहाना शुरू कर दिये हैं और यहाँ पर रिसिस्ट हो रहा ह पर लेगा आप इसको यहां ते लिया के छोड़ो यहां पर भी अच्छा-खासा प्रॉफिट बन जाएगा और अगला फिर आपने देखा मार्केट यहां से तो चला मार्केट यहां से तो चला लेकिन इस लेवल को मार्केट छोड़ नहीं रहा है पूरा रिस्पेक्ट दे रहा है और पचास की मूविंग अवरेज भी इसके उपर आगे अगर मार्केट को जाना होता तो पचास की मूविंग अवरेज इसके उपर आती ही नहीं यहां लिख के आपको मार्केट बुला कि पैसे दे के जाएगा जी कि भाई सब आप कहा जा रहे हो बहें जी आप कहां जा रहे हो अपना पैसा लेकर जाओ अपना पैसा लेकर जाओ आपका पैसा Mr. Market के पास छुट गया Mr. Market आपको बुला के बोलेंगे कि जस्मीन जी अपना पैसा लेके जाओ यार तुम्हारा कुछ पैसा मेरे पास पढ़ा है बहुत सिंपल है आप लोग पता है नहीं क्यों इतना वो कर लैप्स कर जा रहे हो इतना पता है नहीं क्यों लूप भूस बन जा रहे है इतना सिंपल पैसा है बहुत ही simple पैसा है इतना simple पैसा है कि आप अंदाजा नहीं लगा सकते कितनी simplicity से stock market पैसा बनता है लेकिन हाँ उस पैसे को बनाने के लिए आपको अपनी PSY पर काम करना पड़ेगा मैंने 15 साल में मैंने कुछ नहीं सीखा मैंने केवल अपने brain को और अपने emotion को control करना सीखा है only control only control करना सीखा है इसके अलावा मैंने कुछ सीखा ही नहीं strategy दुनिया strategy तर लाख strategy है एक लाख strategy है किस किस पर काम करोगे ये बताओ एक लाख strategy पर काम करने में एक लाख strategy पर काम करने वे सिर् effect jak है जिंदगी निकल जाएगी strategy हंटर बन के रह जाओ गे और जो पैसा जो आपकी जेव से निकलेगा वो अलग निकल जाएगा ये आपकी जेव है ये इसमें रखा पैसा है सब निकल जाएगा बाए strategy hunter मत बनो सर, market hunter बनो जब आदमी कोई strategy hunter बनता है strategy hunter जब बनता है कोई आदमी तो market उसका hunt बहुत तरीके से करता है ऐसे जिगना पर ले आके खड़ा कर देगा ना सर market जब आप हहाँ से सोची नहीं पाओगे कि अब मैं यहाँ से मैं आगे जाओँ, पीछे जाओँ, जिंदगी भर यहीं खड़ा रहूँ, अब मेरा क्या होगा लेकिन जब आप market hunter बनते हो market hunter बनते हो तब market आपके सामने सर जुका लेता है और बुला के पैसा देता है तो आप याज decide कर लेना क्या आपको strategy hunter बनना है या market hunter बनना है और market को hunt करने के लिए एक ही चीज होती है वो है आपका brain अब वो कैसे? आईए, जिरोधा के चार्ट पे चलते है आप लोगों को शायद याद हो आप लोगों को सर शायद याद हो कि मैं पिछले एक महीने से बोल ला हूँ कि market अप है डाउन साइड की trade मग बनाना जो लोग मुझे regular follow कर रहे है याद है कि नहीं है अब आईए कल का market देख ले पर मैंने आप लोगों को बोला है कि market को हंट करने के लिए 5 की moving average का इस्तिमाल कीजिए अना साइड 5 की moving average का इस्तिमाल कीजिए अब देखिए कल का जो मेरा trade था के बे आपनों कोहरे बोलाख मेने अपनों को क्यों दिया था? चल्वल को सभेरे और में पोसिशी की थी कि मैत क्यों को क्यों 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 दिया था क्यों क्यों दिया था आए उसके पीछे थोड़ी से analysis करते हैं कोशिच करूंगा कि आप लोग समझ पाए और मैं समझा पाऊं इस मार्केट में मार्केट को अपने नजरिये से समझना आप और फिर फिर नेक्स्ट वाले को समझाना बड़ा ही टेड़ी खी रहे हैं हाँ जी सर क्या कोश्चन है इसका हैंड रेज़ सर क्या कोश्चन है गनेश तुनिया साहब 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 क्या कोश्चन है देखिए सर कल का मार्केट आई यह देखते हैं सलमान जी क्या क्वेश्चन है सारा भी बता देंगे सर जाके आपनों को सारा भी बता के जाएंगे सारा भी बताएंगे सर तब कुछ आप है लेकिन बताएंगे लिवल्स कौन-कौन से हैं सब कुछ आप निफटि में कर ट्रेड देने का बस एखी रिजन था सर एक मिनट के चार्ट आप मैं आप लुझकों को बोलता हूना आप 40 minutes पर ट्रेड करो एक घंटे पर ट्रेड करो मैं 30 अब खंट आपको इसलिए मैं recommend करता हूँ कि यहाँ पर आपका थोड़ा सा patience build-up होना ज़रूरी है क्यों इन छोटी-छोटी कंडिले आपकी patience नहीं बनाएंगी लेकिन जो मैं आपको trade देता हूँ वो मैं कई अंगल से देख के देता हूँ कई इंगल्स होते हं उसके इंपे बाद में discuss करेंगी कभी कई एंगल से देख मैंने देखा आपको trade मैं देखा कर में 9 नॉ कि Champion अपने bread मैं क्यों घुआ था ता क्योंकि एक मिनट की candle खुली है इसको मैंने मार्क ठीड थोड़ा सा स्लाइड गैप डाउन हो सकता है लेकिन मेरा व्यू अप ही है लेकिन मार्क गैप अप हो गया कितने पॉइंट से गैप अप हुआ पचास साथ पॉइंट से गैप अप हुआ चाहे वो एक सेकेंड का टाइम फ्रेम हो और चाहे वो एक महीने का ट्राइम फ्रेम मैंने अपना ट्रेड यहाँ पर खटाक से इनिशियेट कर दिया और आप लोगों को मैंने शायद 9-25-20 के आसपास ट्रेड दिया था I think so 9-25 या 9-20 के आसपास का ट्रेड था पिर यहाँ पर क्या हुआ यह कन्डिले अंदर आने लगी तो मेरे मेरे पता थैं बोलिंजर बैंड को बाहर चारी अंदर आएगी तो इस केंडिल के लोवर का audio support लेके फिर यह उपर च़ली आएगी अब यहाँ पर जब जब जाके यह बो बहुत छोड़ी छोड़ी चीज़ आपको कोई नहीं बताएगा पूरे यूटीब पर चले आओ को नहीं बताएगा आपको बोलिंजर बैंड यहां पर हो रहा है तो बोलिंजर बैंड की नैरोनेस जब यहां पर होने लगी बाकी मैं चार्ट को 15 मेरे 30 मट एक घंडे पर भी आप लेगी चार्ट की माइक्रो एनालिसिस मैं एक मिनट के चार्ट पे कर रहा हूं क्योंकि मैं हैवी क्वांटिटी से था हैवी क्वांटिटी में होने का मतलब कि एक केंडेल का भी मॉमेंट अगर मेरे अगेंज जाता है तो मेरे स्क्रीन पर बड़ा वाला लाल analysis कर रहा हूं इसकी जब मैं ट्रेड में हूँ तो मैंने देखा यह बोलिंजर बैंड नेरो हो रहा है तो मेरे पास यहाँ पर दो चीजे बनती है अगर कोई index इस तरीके से कोई stock का chart इस तरीके से नेरो हो रहा है तो उसके पास दो situation बनती है अक्सर दो situation बनती या तो इस नेरो नेस को तोड़के यह उपर जाएगा या इस नेरो नेस को तोड़के यह नीचे आएगा नीचे चाहत कहीं पर भी आए उससे नहीं मतलब है नीचे आएगा अजी सब्सक्राइब है यह तो आपके विव पर डिपेंड होता है उसमें रहते है सर उसमें कोई दिखने हो थोड़ा सा स्लो चलता है है ना क्या सब्सक्राइब हो तो इसका फ्यूचर खरीदो ना सर फ्यूचर आपका 47,000 में आ जाता है ना तो फ्यूचर की बद करो सर उसमें ऐसा कुछ होता है नहीं कि आपको कुछ क्या करते है आपका यह निब्रेजिर मार्जिन वाला कोई हिसाब किताब बताने कोशिश कर रहे हैं जा की उसमें हमेशा रहती है पिसंज्द ही कभी फिटिर्जिर खरीड वह बहुत बढ़ा है जैसे आप डे का चार्ट दे कि ऐकर में काम कर रहे हैं थीक हैं माल लीजे आप डे का चार्ट देखके future में काम करें तो अगले माल लीजे इस future के expiry में 8-10 दिन बाकी है है ना तो माल लीजे 10 दिन आपको काटना पड़ेगा या 10 दिन आप उसको rollover कर लो या इसी महिने में आप अगले महिने का future खरीद लो या बेच लो मतलब जो भी आपका वियू है मतलब आपका वियू नीचे की तरफ है तो आप बेच दो नहीं आपका वियू ऊपर की तरफ है तो आप खरीद लो ऐसा को मारा मारी नहीं रहता है सर उसमें बहुत ठीक ठाक चलता हो first class चलता है हाँ एक चीजे वो थोड़ा slow चलता है तो आपक आपकी अनालसिस सही होगी ना सर तो मार्केट आपको बुला के पैसा देगा गनेशी तीगे सर ठीक है और अगर आप गलत होगे तो आप दुनिया की किसी भी कोने में बैठे रहोगे मार्केट आपको पकड़ के ले आएगा और आपसे पैसे ले लेगा में चीज है सर अनालसिस अबजरवेशन ग्यान और इतना करने के बाद जब आप ट्रेड में घूज जाते हो तो आपकी साइकलोजी और आपका पेशेंस देखे सर अनालसिस आपकी वहीं तक काम आती है जब आप जब तक आप ट्रेड में इंटर नहीं कीए हो उसके बाद जब आप ट्रेड में हो आपका ट्रेड रन कर रहा है आप किसी भी इंडेक्स में आप काम कर रहे हो आपकी इनालिसिस पक्की होनी चाहिए और आपका स्टॉप लॉस देखिए मैं लोगों को सिखाता हूं स्टॉप लॉस लेना मैं टार्गेट लेना कभी भी नहीं सिखाता आपको डरने की जरूवत नहीं है अरे ना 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 उसमें तुनिया साथ कोई डरने की जरूवत नहीं है आप मार्केट से बोलो आप आओ और मेरा स्टॉप लॉस खाओ तभी मैं निकलूंगा जब तक मार्केट आपका ऐसे लाख आए तब तक आपको मार्केट से निकलना ही नहीं है ठीक है सदॉप पर बॉस दरना और बीच वाली सिटूएचिंस छोड़ दो सर ब्लैक और वाइट में रहो ग्रेशेड हैने की जुरूवत है यह नहीं या तो तुम इसके नीचे आ जाओ या इसके ऊपर चले आओ और जब तक बीच में हो तब तक मैं तुमको छोड़ने वाला नहीं हूं क्योंकि मेरी एनाल्सिस बोल लए कि तुम उपर जाओगे और तुम उपर गए आयगे और अगर आपको इसको राइड करना तो 10 की मूवएंग रिज की उपर राइड करना शुरू कर दीजぇ जहां पर यह 10 की मूवavour चिन्य चानी नीचे पश की मूवर फे आपका ट्रेड ऐठिक़ है माली जी आपने यहां पर गुज गए तो आप यहां पर रिस्टापलास रख दीजिए यहां पर रख दीजिए ठीक है साथ अब आपको निकलना कब है जब 10 की मूविंग अवरेज के नीचे यह कंडल आगे तब आप निकल जाओ या तो आप 20 का भी अगर अब देखे 10 में और 20 में फरक है 10 में और 20 में डबल का फरक है है ना जी अब आप यह डिसाइड करो कि आपको 10 पे निकलना है या 20 पे निकलना है क्योंकि देखे अब यह 20 के नीचे लेकिन 20 को इंटरसेक्शन पे खड़ा है नीचे नहीं आया यह फिर उपर चला गया तो आप यह डिसाइड कर लो अपने दिमाग में कि आपको 10 की क्लोजिंग पे निकलना है कि आपको कितना बड़ा पैसा लेके निकलना है एक छोटे से स्मॉल स्टॉप लॉस के साथ आप कितना बड़ा पैसा बना सकते हो मैं आपको क्यों यहीं सिखानी कोशिश करता हूं से जब मार्केट बढ़ रहा है तो क्यों भाग रहे होगे या लो पैसे और एक बार आपने अगर ग्रीन देख लिया मार्केट में आपके सेट अप पर चड़ गया मार्केट तब तो आपको अपने आपसे वादा कर लेना है तुनिया साहब कि बेटा अब मैं तुमको एक रुपया भी लॉस नहीं देने वादा भले मैं कास्ट कास्ट निकल जाओं अब मैं तुमको एक रुपया लॉस नहीं दूंगा वादा कर लो सर और लॉस करके दिखा लो सर तो मैं जान जाओं आप खुदी बोल लो सर कि मेरे को पेपर ट्रेड में रोज तीन-चार या रुपय मिल जा रहे तो मैं समझ में नहीं तो ट्रेड करना शुरू किए सर क्योंकि पेपर ट्रेड में आपके पास इमोशन नहीं है और रियल ट्रेड में आपकी PSY है PSY मतलब आपकी साइकलोजी ब्रेन आपकी इमोशन आपकी हर्ट बीट तो जब PSY इमोशन हर्ट बीट पेशेंस जवाप इन सब को कंट्रोल करोगे ना जिर यह सर एक दिन में तो कंट्रोल होंगी नहीं हाँ जब आपको आपको लग जाए कि नहीं अब मेरी अनालिस सही है सो में से मेरी अनालिसीस 80% सही है तो जब आप मार्केट मुखत होगे ना तो 60 प् आप देखे होगे पिछले 10-12 दिनों में मैंने 14 ट्रेड दिये हैं 14 ट्रेड में से एक का SL हिट हुआ एक का SL इसलिए हिट हुआ कि वो स्पाइक आई इसलिए हिट हुआ है ना सर अब फिर मार्केट ऊपर चला गया बाकी 14 ट्रेड में अगर आपने निफ्टी के एक लाट से भी ट्रेड किया होता जो मैं बताता हूं कि 80 रुपए का आप्शन आप सेलेट करों निफ्टी में तो 80 गुड़े 50 4000 रुपए का आप्शन हो गया सर 4000 रुपए की कास्ट आपकी इन्वाल हुई पर दिन के ट्रेड में 4000 रुपए से मैं ट्रेडिंग की बात करा हूं सच चार पांच रुपए से तो अगर इन 10-14 ट्रेड में आपका एक कास चलो ऐसे लिट हो गया बाकी 13 ट्रेड की बात करनूं तो नियर बाउट आपके 30 आपको बिश्वास नहीं होगा बर जाके आप कैलकुलेट कर लेना किसी दिन 20 पॉइंट किसी दिन 30 पॉइंट किसी दिन 50 पॉइंट अब लोगों से गलतिया क्या हुई गलतिया नहीं वो साइकलोजिकल डिफरेंस है कि वो ट्रेड में अपने आपको होल्ड नहीं कर पाए तो यहां पर इस ब्लू वाली मूविंग एवरेज ने आपको कहीं नहीं बोला है सर निकलने के लिए तो क्यों आप अपना इस्थाप लास rented मेorे माल लीजिये आपने आपका मार्केट आपका मार्कें यहां पर आ गया ठीक है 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 कि अब आपने यह सोचा तुन्या साइब भिजाभ मार्केट को एक रूपिया भी लास नहीं दूंगा है ना आपने अपने ट्रेड को कॉस्ट तो कॉस्ट पर ले आके रख दिया उसके बाद छोड़ अब वो आपसे लेकर कुछ नहीं नहीं जाएगा ना ज़र अब तो देकर ही जाएगा आप मालो आप बीजी हो आपको लगता है कि भी आरे यार नहीं मेरे को मार्केट जाना है कुछ काम से मैं यहाँ पर काट यहां से काट के निकल जाओ जब बीजी हो तब तो कोई बात नहीं लेकिन जब अभी भी आपको एक घंटे का चार्ट बोल लाए या 30 नट का चार्ट बोल लाए कि मार्केट अप है तो फिर क्यों आप घबरा रहे हो सर इस्ट्रेटजी कोई भी प्रॉफिटेबल बनाने वाली नहीं है स्ट्रेट कोई भी इस्ट्रेट आपको प्रॉफिटेबल नहीं बना सकती है आपको प्रॉफिटेबल के वल आपका ब्रेन बना सकता है आपकी फिजियोलाजी बना सकती है बस ये बात नोट कर लो सर आप किसी का कोर्स जोईन कर लो कुछ भी कर लो जिस तरीके से मैं खोल के बता दे रहा हूं लिटरली कोई बता है मैं एक एक परत खोल लेता हूं कि आपको समझ में आ जाए जो मार्केट में एकदम नया है उसको भी आधी चीज़े समझ में आ जा मैं इस तरीके से खोलता हूं कहां आपको मार्केट ने बोला है आपको यहां पर मार्केट ने बोला है कि नीचे का ट्रेड ले लो कि नहीं बोला है कहीं नहीं बोला है सर मार्केट ने आपको कि नीचे का ट्रेड ले लो कहां बोला बताओ पिछले 12 जून से मार्केट ने नहीं बोला भले मार्केट ऊपर नहीं गया लेकिन मार्केट ने बोला ही नहीं कि नीचे का ट्रेड ले लो बोला है नहीं बोला है क्यों आप नीचे का ट्रेड में जा रहे हो जब बोलेगा नीचे जाओ तब जा ना यहाँ पर बोला मार्केट ने दोसों की मार्केट के साथ हो लो गया पायसनेस खतम हो जाएगी उस दिन आप मेरे से भी जादा अच्छे ट्रेडर बन जाओगे अब आते हैं हम लोग निफ्टी पर बात कर लेते हैं यह तो जब यहाँ पर मैंने देखा कि मार्केट यहां से इस तरह इधर उधर हो सकी तो मैंने यहा बन गई मार्केट की तो इस शेप के बनने के बाद यह फिर थोड़ा सा साइड़वेज वाला शेप होता है उसके बाद फिर मैंने आप लोगों को टेलिग्राम में बताया उसके बाद फिर मैंने आप लोगों को टेलिग्राम में फिर बताया कि और कहां ट्रेड बन रहा है फिर आप लोगों ने देखा होगा पांच नट का चार्ट लगा लेते हैं अब यो पॉइंट नजर में आ जाएगा तूसरा ट्रेड आपका बन रहा था यहां पर फिर यहां भाद से ट्रेड बनाए यह ट्रेड बनायें यह अरबाउट दो बज़े करीब दो बज़े करीब का ट्रेड एसर यह ए पांच नट के चार्ट पर भी नहीं बोल लाए और कि निकल जाओ देखो 15 मिनिट के भी चार्ट पे नहीं बोल ला है निकल जाओ बोल ला है सर कहीं बताओ बोल ला है कहीं 5 और 15 मिनिट के चार्ट पे निकल जाओ बताओ नहीं बोल ला है 30 मिनिट के चार्ट पे बोल ही नहीं रहा है कि निकल जाओ तीस नट के चार्ट पे अभी ही बोल ला है कि भाईया मैं अभी हूँ तो उस ट्रेडिंग दे के लिए आप पांच मिनिट दस मिनिट पंदर मिनिट का चार्ट लगा लो अपना पकड़े रहो आप्शन को अब इसमें आप देख लो यह 18700 का सी लगा लो 15 मिनिट के चार्ट के लो जी 15 मिनिट के चार्ट पे 18700 का सी लगा लो देखो जी आप यहाँ पे घुस गये इतने पे घुसे 150 रुपए पर घुसे कहां तक गया है सरीए ज़ो सो पचीस तक गया है एक सो पचास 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 पचात्तर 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 पॉइंट गया है सरी region un एक लॉट पचास गुड़े पचात्तर तो पचीस सव रुपए एक हो गया और पचीस पच्चे-बारा सू बारा सु पचास रुपए दू एक तीन पांदू साथ चार या रुपए बनें सर आपके एक लॉट से को पढ़े उचखकर में पांच इनट के चार्ट पर राइड कर लो पंदरे मट पर ट्रेड लेरो फांच इनट के चार्ट पर आपको अंटरि दी है यहां पर आपको इंटरि दे दी है नीचे एंडिए न Оuffy के घ्लतव को यहां On आपको जिन्दगी में क्या चाहिए सर 4.000 रुपय लगा कि आप 4.000 रुपय कमा रहे हो 100% 200% आपने निकान लिया सर इसके अलावा आपको और क्या चाहिए बताओ कुछ नहीं चाहिए और या तो फिर strategy हंट करते हुए फिरो strategy market की एक ही है price का average market में इस strategy के लावा और कोई strategy नहीं है आपको किवल किसी को समझना है इसको समझ लिए तो आपको पुछ नहीं चाहिए सर call buyer यहाँ पर बायर यहाँ पर call buy करेगा put seller यहाँ पर put sale करेगा आईए 18,800 का put भी देख लेते हैं कि अगर आप seller हो तो 18,800 का put देख लेते हैं सर अगर आपने कहां sale किया है सर आपने यह पॉइंट प्राइस पॉइंट 62 असी रुपए का प्राइस पॉइंट 62 रुपए पर sale कर दिया कहां तक आया यह पचास और 45 रुपए तक आया है चाहिए सर अब आपको सबेरे आपने 10-15 पॉइंट 15 सबेरे पकड़ दिये 17 पॉइंट शाम को पकड़ दिये साथ एक आठ और पाँच तो लो 85 पॉइंट ने अपनी क्लासिस में बताता हूं वहां पर भी मैं सेम ही चीजे बताता हूं थोड़ा सा एडवांस वर्जन वो हो जाता है मेंली मैं जो काम करता हूं में जो काम करता हूं सर मैं ट्रेड पर ज़्यादा काराम नहीं करता हूं मैं काम करता हूँ पहले बात तो क्या नहीं करना है आपको not to do क्या आपको नहीं करना है उसके बाद आजाओ क्या करना है what to do अनीता साहुकारी जी बताएं सर क्या है आपका question हमेशा सर जब मैंने ट्रेडिंग शुरू की थी 30,000,000 के लॉस्स के बाद 2013 की बाद बता रहा हूँ तो सबसे पहले मैंने दो लॉट से निफ्टी में ट्रेड करना शुरू किया था फिर तीन किया फिर चार किया फिर पांच किया फिर धीरे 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 करते करते आज मैं भी बड़े बड़े लॉट में ट्रेड करता हूँ पोजिशन साइजिंग का ट्रेड इसलिए पोजिशन साइजिंग को मेंटेन करना सर इसलिए जरूरी होता है मैं थोड़ा से इस पर आपको एक अपना वियू दे देता हूँ आप अपने वियू से मेरा वियू मैच कीजेगा कि शायद मैं सही बोल ला हूँ या गलत मैंने आपको कोई ट्रेड दिया सर जबी एक एक अग्जामपल लेते मान लिए आपने 17,000 का मेरा और आपका वियू है कि 17,000 का C है 50 रुपए का ठीक है सर एक ये आप हैं आपका नाम है साहुकारी साहब साहुकारी जी मिस्टर साहुकारी और दूसरे हैं मान लिए सौरव है मैं हूँ अब साहुकारी जी एक्सपीरियंस ट्रेडर है कि उसको साहुकारी साहब को मार्केट के आप डाउन सारी चीजां का पता है और सौरब जी अभी थोड़ा सा इनको कम एक्सपीरेंस है यह एक तरीके से मान लिजे नियू है क्योंकि इनके पास एक्सपीरेंस की कमी है अब साहुकारी जी रोज एक हजार की क्वांटिटी से ट्रेट कर रहे हैं ठीक है साहब सुन रहे हैं अब अगर मैंने आपने इसमें पचास रुपए का आपने कोई पॉजिशन लिया है तो मान लिजे दोनों का जो एसल है यहां पर मैं एसल कर देता हूँ एसल है पंदर एसल है 20 पॉइंट का मतलब अगर 30 के नीचे जागा तो इसको काड़ देंगे तो एसल है 20 पॉइंट का ठीक है साहब एक हजार के पॉइंट पर आपका एसल कितना बनता है सर बीस हार बनता है है न जाहब अब सौरब जी एक याद दो लाट में ट्रेड कर रहे हैं दो लाट मतलब सौ क्वांटिटी सौ क्वांटिटी में इनका एसल बन रहा है गुड़े बीस दो हजार रूपए अब देखेगा यहाँ पर और यहाँ में दस गुने का अंतर है है ना सर क्योंकि यह new है अब साहु कारी जी 1000 में करें 2000 में करें 3000 में करें कोई फरक नहीं पड़ता है क्योंकि इनको अपना setup अपनी brain mapping अपनी psychology इन भाई साहब को नहीं मालूम है इन भाई साहब फिर भाग गया उपर पचास रुपए से वो भाग गया सो रुपए बट साहुकारी साब तो बैठे हुए हैं पचास से सो भाग गया तिन्हों ने अपना बुक कर लिया emotion के हिसाब से आपने observation की साब से अब सौरब जी बैठके पस्ता रहें तो अपनी position sizing को maintain करना बहुत ज़रूरी है से समझे सावकारी साब whenever you are having experience of positions धीरे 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 ये चीज बढ़ती है इकठे नहीं बढ़ती है से धीरे धीरे बढ़ती है किरंदीब जी क्या question है आपका मेरा position के related question है मतलब ये मेरे को कुछना है कि हमको जो position है कि इतने ताइम बाद इंक्रीज करनी चाहिए मतलब अभी मैं 100 पे कर रहा है चार लोट से कर रहा है मैं अभी मेरे को अच्छा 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 मेरा है मतलब मेरे को 70-80% मेरा सही हो जाता है तो मेरे को भी कब बढ़ानी चाहिए position थीक है सर मैं आपको positioning का मैं आपको rule बता देता हूं माल लीजिए मैं इसको हटा दे रहा हूं अब ये sizing तो आपको समझ में आ गई होगी कैसे करना अब कब कब आपको बढ़ाना चाहिए position ठीक है माल लीजिए आपने एक जून से trade करने में ट्रेडंग में इंट्री ले लिए एक जून आपको इंट्री बन गए ठीक है साह wizard अब आप एक जून से ट्रेड करने पहले आप एक lot से शुरू किजिए एक lot से एक महीने चलिए one month है ना ज़र एक lot से 1 मन्त चलिए इस एक महीने में आप अपने सारे ट्रेडिंग जर्णल को लिखिए कि क्या लिया कैसे लिया किस पर लिया और आपको लाइस प्रॉपिट रुपे मतलए की पॉइंट में लिखिए है ना क्योंकि चाहिए आप एक lot में करो चाहिए 100 lot में करो point का ही गेन है सारा और multiply by lots है ना अगले महिने आप चलेगा जुलाई में जुलाई में आप इसको एक का दो कर दीजे दो lot आप दो lot से पूरे जुलाई चले buyer हो या seller हो irrespective क्योंकि ये एक दो lot ये आपके profit को define करने के लिए नहीं है ये एक दो lot आपकी psychology को define करने के लिए है और आपके patience को define करने के लिए है है ना सारा और आप कितने सही हो और आप कितने गलत हो अपनी analysis में उसको define करने के लिए है अब आप जुलाई में आगए अब आपने देखा एक लॉट और दो लॉट में आप एक दम सेट चल लहे हो अब आप चाहो तो इन दो लॉट को अगस्त महीने से चार लॉट में कर दू थीक है क्योंकि देखे यहां पर भी आपका सटॉप लॉस सथी पॉइंट है यहांहे था 30 point का यहाँ पे हो गया 60 point का यहाँ पे हो गया 120 point का है ना साब आप इस पे भी कम से कम एक महीने काम करो जुलाइए पूरे अगस्त आपने इसमें काम किया तो गया फिर आप इस पॉइंट का इस इस टॉप लॉस आपको फिक्स रखना है और मार्केट को पैसा देना ही नहीं है अब जब जब अब जब आपकी अनालिसिस इन 3 महीने में थोड़ी से शार्प हो गई अब आप यहाँ पर आओ चे लौट ouाइव पाँछ लोत है अब इस टॉप लॉस को आप अपने एनालीसिस को और इतना शार्प करो सेak करो जब से से 25 के बीचे आ जाओ ठीक है अब 5.6 लाट मतलब आपके 30 गट गए आपने एक लाट को कॉंप्लिफाई कर दिया सर आपने एक लाट को कॉंप्लिफाई कर दिया खटाक से हटा दिया उड़ा दिया उपर से 6 चोटा जब आपका जो लाट के ऊपर चल ला है क्योंकि आपने 25 का इस्टाप लोस ले लिया अब इसको इस direction के तीन महीने कांटीनियू रखो और लिटरली आप सही हो तो यह च्छे लाट ही आपको करोड़ोपती बना देगा सर आने वाले आठ नो महीनों कोड़ोपती वर्ड मैं ऐसे नहीं बोल ला हूँ सर कोड़ोपती वर्ड मैं ऐसे नहीं बोल ला हूँ मैं कैलकुलेशन से बोल ला हूँ आप जब मार्केट को दोगे तो 20-25 लाट का 20-25 पॉइंट का SL दोगे और उठाने के लिए तो मार्केट है बहुत कुछ लग रखा है जैसे अभी आप ने देखा पॉइंग आप ने देखा बैंक निफटी मैं तो इस trade को मिस कर गया था क्योंकि मैं आफिस में कुछ काम से में फिर आफिस से मैं बाहर निकल गया था अभी आप देखो सर 30 मिनट का चार्ट लगा लेते तो नजर आ जाएगा यह देखे जब बैंक निफ्टी गिरा था कल पर सो गिरा था कहां से गिरा था सर देखिए सबेरी 20 की मूविंग अवरेज के नीचे आ गया था आपका यहीं पर ट्रेड था इसी के उपर इस टॉप लॉस था है न साब यह आपका गिरा है यहां पर देखते हैं चोवालिस हजार का पूट इसी एकसपारी का देख लेते हैं देखो सर आप इसमें दो लॉट से थे माल लो आप एकदम बीगनर ट्रेडर हो आप दो लॉट से थे ठीक है साब यहां से पकड़ो आप 304 से कहां पर गया है सर 607 300 पॉइंट गया है सर तो 300 पॉइंट जब यह गया है मेरे मित्र यह 300 पॉइंट और आप दो लाट वाजे तो पचीस दुनी पचास है न सर पंद्रह हजार रुपए बने यहां पर इस्टाप लॉस कितना था सर इस्टाप लॉस कितना था सर इस्टाप लॉस यही था आपका लाइट से नहीं गई गया इस्टाप लॉस कितना था सर मैं आपको भी कल्कुलेट करके बता देता हूं घी सोपर आपका था और यह था क्या इस्टाप लॉस को सो फशी कर और नहीं आप मैं इसलिए लोगों से बोलता हूं कि बैंक निफ्टी को अपनी लाइफ से निफ्टी में ट्रेट कीजिए निफ्टी आपको सर पेशन्स देती है पहले आज आप 6 महिने के हैं प्रेंध ऊसे लिए नहीं को आड़ी डिक्कत आने लगी क्योंकि अई रजी ऐसे बन जाती तो यहां पर लोग मात खा आते कि निफ्टी में आप 10 पॉइंट पैप्टर करता Сп Раз हमें आप आप 100 points capture कर रहे हो तो bank nifty के 500 points के ऊपर हो जाते हैं जी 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 आल्मस्ट लबल ही होता है सर अगर आप nifty में 10 points का option पकड़ ले रहे हो तो bank nifty में 20 points से 25 points का होता है सर ठीक है साब कर में आपको धायरे देती है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करण긴ा कि निख्रेट की जी तरह लिएक नरकिन अब आप पिछले 15 दिन 20 दिन के ट्रेड दुड़ा के जोड़ दो मैंने कल मैंने निफ्टी का जो ट्रेड दिया था उसमें stop loss 40 पॉइंट का था कल मैंने जो ट्रेड दिया था यहाँ पे उसमें stop loss 40 पॉइंट का इसलिए था देखे एक तो stop loss ये था निफ्टी का कि आज के दे का लो और दूसरा स्ट लॉस था पिछले दिन का लो है ना तो यह स्टोप्लस पूरा 40. का थे कल मैंने बड़ा स्टॉप Loss दिया था कि मालिजि अगर थोड़ा सा नीचे भी आ तो घवराना मत है ना हो लेकिन निफ्टी में आज तक मेरा स्टॉप प्लास 25 पॉइंट से जादे का हुआ है ने 25 पॉइंट इंडेक्स पे सर जब आप्शन पे आ जाओगे तो 25 पॉइंट को अगर आप आप्शन में करोगे तो 15 से 20 के बीच में गिरेगा मतलब 20 रुपए से उपर तो जाने वाला ही नहीं है सर है ना इसलिए मैं निफ्टी में बोलता हुआ को निफ्टी में ट्रेड की यह पेशन्स बनेगा और निफ्टी में बड़ा पैसा बनता है सर आपको शायद मालूम हो या ना मालूम हो कि अगर हमारे देश की जो जनता है जो लोग ट्रेडिंग में इन्वाल्व हैं सतर परसेंट जनता निफ्टी में ट्रेड करती है सर और तीस से चारीस परसेंट जनता बैंक निफ्टी में ट्रेड करती है और साट से सतर परसेंट जनता निफ्टी में ट्रेड करती है सर आपने देखा होगा सारी की सारी अनाल ने च्थिफ देखते होगे दुनिया भर की चाजेश पड़ते होगे सारी एनाल्सिस का पार्ट बैंक नी चाहीं निख्टी से दृट जडव है सर यह निफटी आसी जड़ है तो आप निफटी संचंठ पेंस को मत्ट करो मैं स्लाइट्ली ब ölता हूं आपको आपकी साइकलोजी को हंट करेगी ही करेगी जब तक आप चार्ट पे 50-60 पॉइंट का ऐसे नहीं रखोगे तक आप बैंक निफ्टी से बच ही नहीं सकते मैं यह पढ़ेगा पचास पॉइंट में यह मेरे वित्र है आप पचास पॉइंट में सुरचित नहीं हो क्योंकि मैं अगर कभी कभी बैंक निप्टी में ट्रेड करता हूं तो मेरा ऐसे सतर प्लस होता है कि मुझे पता है इस पाइक जाते आते हैं और सत्तर प्लस पॉइंट हो गया बैंक निफ्टी का इंडेक्स को अगर आप इससे जोड़ दो तो सत्तर मतलब करीब आगया इंडेक्स का इस तॉप लॉस को लेटाइल ज्यादा है ना सर तो निफ्टी में ट्रेट कीजिए सर मैं रिक्मेंड करूंगा कि निफ्टी में ट्रेट कीजिए आप लों की इच्छा है मैं आपको वही चीज बताऊंगा सर जो आपके लिए सुन्दर उस हिसक इतनी सारी चीज चीज़े हांट हो जाते हैं और इतनी की सारी हंट होने के बाद आदमी का मॉराल बड़ा ही डाउन होता है लोग जाओब सर उसके बाद आदमीसले सकता यह सोचना शुरू कर देता है कि मैं तो profitable हो यह नहीं सकता पैसा गवाने के बाद जो मुराल होता है ना बड़ा ही मतलब दुखदाई होता है बहुत दुख देता है अपने साइट पर ही जिकीन नहीं रहा जाता है उस समय तो अरे सर जो आपको अपने आप यकीन नहीं रहा गया तो यह तो यह बैंक निफ्टी में वोलेटेलिटी और लिक्विडिटी बहुत ज्यादा है तो दिन वर ऐसे ऐसे होता रहता है इसमें आप नहीं टिक पाओगे ही कि आप जब आप द ट्रक एक्स प्रिशन नहीं आपके पास जड़तो का एक्स्परटीज ने अब निफ्टी आएशstairs चलती चलती है दे अरे नीचे आती यह फिर चलती है तो निफ्टी आनको भूत धो निकल्र धाईं को अस्पने तो जो टाइम दे वह अच्छा है ना जो टाइम ना दे उसके लिए क्या करना है चोड़ो उसको गोली मारू कि अब वहीं मैं कह रहा हूं अब जैसे अब देखिए अब पंदर मेट का चार्ट ही हो गया अब वहीं मैंने आपको सी और पी दोनों बता देगी कौन बाई करेगा कौन सेल करेगा तो वह सब चीजे जाननी सर ज़्यादा जरूरी है कि स्ट्रेड़ी हंट करोगे तो स्ट्रेड़ी हंटर बनके रह जाओगे ट्रेडिंग नहीं कभी आएगी साइकल चलाना एक अलग कला है और पचास साइकलों को देखकर आप साइकल नहीं चला सकते है 50 bikes को देखके आपको bike चलाना नहीं आएगा सर या दुनिया भर की car को देखके आपको car चलाना नहीं आएगा सर जब तक आप car का gate खोल के car के अंदर बैठके self मार के clutch दबा के gear लगा के जब तक छोड़ोगे नहीं तब तक गाड़ी ना बढ़ने वाली आप रोड पे कितनी भी कार देख लो सोरूम में जाके जितनी कार देख लो तो कार देखना हो गया strategy hunter और कार चलाना हो गया market hunter market hunter तो आप ये decide घर लो कि आप को strategy hunter बनना या market hunter बनना है अगर आप इस वाले group में हो तो मैं लिख के देता हूँ आप profitable कभी नहीं हो सकते और अगर आप इस वाले group में हो लिख के देता हूँ अगले साथ दिन के बाद आपको इतना तो आ जाएगा कि आप loss नहीं कर सकते loss और profit है बहुत देखे ये एक line है ये इसका point है zero जिन लोगों ने गड़ित पड़ी होगी mathematics ये y-axis है ये x-axis है अभी ये इसको minus में denote किया जाता है ये zero हो गया और इसको plus में denote किया जाता है इसको plus में denote किया जाता है तो अभी आप यहाँ पर हो यहाँ पर चल लहो लास में चल लहो थोड़े बहुत हलके फुलके तो मैं कोशिश करता हूँ कि मैं आपको इस point से खीच कर मैं zero तक ले आदू मतलब आपके losses होने यहाँ पे सर हो गए बंद जब आप losses बंद कर दोगे तो आप अपने आप इस zero line के दाहीनी तरफ बढ़ना शुरू कर दोगे और जिस दिन आप यह दाहीनी तरफ बढ़ना शुरू करोगे ना सर उस time आप यहाँ पर ऐसे नहीं बढ़ोगे देखे दो type के बढ़ने हो गए एक तो आप बढ़ोगे ऐसे एक तो बढ़ना ही होता है यहाँ पर आप ऐसे बढ़ोगे सर मैं आपको बताता हूं आप कैसे बढ़ोगे यहाँ पर आप ऐसे बढ़ोगे सर ऐसे नहीं बढ़ोगे यह आपका कर्व जाएगा और अभी आप यहाँ पर हो आप अभी यहाँ पर चाहँ तो यहाँ से खीच कि आपको यहाँ पर लाना है क्योंकि अभी आप जीरो से बहुत दूर खड़े हो सर अगर यह आप हो तो आप जीरो से भी बहुत दूर खड़े हो लेफ्ट साइड पे आपको पहले जीरो पर आना पड़ेगा फिर वागे जाना पड़ेगा फिर कुछ देर तक यहां पर ऐसे चलते जलते फिर आपका कर्व उपर होना शुरू हो जाएगा फिर आप पीछे मुण के नहीं देखो मेरी कोशिश हमेशा रहती है कि मैं आपको कुछ ऐसी चीज दूँ जो आपके character में जाए टेक्निकल के साथ साथ जो आपके character में जाए जो आपके behavioral में जाए जो आपके brain में जाए जो आपके ध्हर में जाए जो आपके mind setup में जाए जो आपकी psychology में जाए मेरी कोशिश हमेशा यही रखती है क्योंकि मैं indicator मैं जो अगर मैं अपनी self की बात करें तो मैं किसी indicator किसी strategy किसी tips किसी की call किसी की put से profitable नहीं हो सकती मैं अपने brain अपनी PSY अपनी emotions इन सब को जीत के मैं profitable आप मेरे से यहां से मेरे से आप यहां पे लड़ो platform पे मेरे से गाली फक्कड करो कुछ भी करो बत्तमीजी करो आप मेरा कुछ नहीं लेके जा सकते क्यों एक्शुल बात यह है सर जो परदे के उस तरफ की जो बात है ना मेरे मित्र वो यह है कि आपकी लड़ाई अपने आप से है मेरे से तो हैं ही नहीं सर हो सकता है आपने मेरे को 10-20-50 यार एक दो लाग रुपए सीखने के लिए दिये हूँ तो वो मैं अपना काम तो करी रहा हूँ नहीं दिये तब भी मैं कर रहा हूँ मैं बस यही आपको आके बता रहा हूँ कि मेरे मित्र आपकी लड़ाई अपने आप से है मेरे से नहीं है आपकी लड़ाई मार्केट से है गलत बोल ला हूँ बताईए बोलो सर इंद्र यह करोगे तस सीजलें इसलिए मैं बहुत ब्लौफिट शियर करता हूं अपने टेली ग्राम में क्युक्कि मैं चाहता है लोहों को ठीकर करता है प्राफिट जो है लोहों को ठीकर्डЕश्τη पर जाने में ग्यान जो है लोगों को ट्रिगर नहीं करता है ग्यान जो है नॉलिज जो है नॉलिज शेरिंग जो है से वो लोगों को बताता है कि हाँ मार्केट में ऐसे काम होता है मार्केट में ऐसे काम होता है कैसे काम होता है वो मैं आपको बताता हूँ देखे, टेलिग्राम चैनल खोलते हैं, फिर उसमें आते हैं, है ना जाब, कल देखिए मैंने आपनों को दिया था ट्रेड जब मैंने आपनों को दिया था तभी मैंने ट्रेड लिया था यह देखिए यह मैंने दिया था ना आपनों को यह देखिए जब मैंने आपनों को टेलिग्राम में पोस्ट कर दिया तब मैंने जाके ये trade लिया है और अपने group में अपने group में ये trade मैंने यही पर दे दिया था और टेलिग्राम पे ये trade मैंने दिया है जब ये इतना भाग गया है तो 18,760 पे चलना था 18,748 यहां से 20 point का SL बना मेरा और जो मैंने group में दिया था तो 18,752 से 18,849 मात्र 5 point का stop loss था सर मात्र 5 point का stop loss और market की हिम्मत ही नहीं हुए कि ये 5 point का भी stop loss खाले आप लोग के सामने है और trade भी आप लोग के सामने है यूं होता तो क्या होता हो तो मैं आपसे बात ही नहीं कर रहा हूं इतना लिए होते तो इतना होता छोड़ो वो सब तो मोम आया है 10 point के stop loss से काम हो रहा था सर मैं तो बहुत बात में देखा क्योंकि मैं meeting में था तो मैंने बात में देखा तम मैंने यहां पर trade लिया था यहां से मेरा 20 point का stop loss था यहां पर आपका भीषख यहां पर पान सो का loss था 25 दुनी 10 मेरा यहां पर 1,000 रुपय का loss था एक lot में अगर मैं निफ्टी से calculate करूं तो निफ्टी के lot साथ से calculate करूं तो तो ती सर SL ही ऐसा है कि market नहीं खाएगा SL ही ऐसा है कि market नहीं खाएगा नहीं खाएगा तो नहीं खाएगा क्या कर सकते हैं अगर नहीं खाएगा तो नहीं खाएगा ऐसे ज्यादा कुछ है ही नहीं उसके बाद उसके बाद भी मैंने आप लोगों कुछ अपडेट दिया है कर या अपडेट दिया है कि यह तो मेरी जो मैंने पोजिशन सेल की थी उस हुँगे मैंने 215 पोजिशनल इस पर भी दिया था मैंने आप लोगोंको कर दिया था 712 पे इस ताइम इपकाला कहाँ पर चलना है आप लो देखलो मैंने बोला था कि फटेगा अगर जिन लोगने देखा होगा टेलिग्राम में भी कुछ दिन पहले ही मैंने दिया शुरम काले एक निट कि आ पी- सील एक आ इपका लए टाहिर से राहट चलना ए। meno 335 मैंने आप को कहां दिया था यह गंड़ी का चार्ट खोल लिए तो पता चल जाएगा तीश मीट का खोल लेते हैं मैंने आपको डिया था हाँ हाँ के आस पास दिया था पता है मुझे 714 पर दिया था देखो भाग गया उसके बाद मैंने आप लोगो क्या दिया था मैं कभी देखता ही नहीं कि मैंने क्या दे दिया क्या नहीं दिया क्योंकि सारे भी प्रॉफिटेबल होते हैं और फिर क्या दिया था मैंने आपको you can make a hedge on buy side 1148 positionally कहां ये कौन सा stock था कुछ और था एक नट ये था आपका HCL टेक मैंने क्यों दिया है जर ध्यान में रखा कीजिए मैंने क्यों दिया है ध्यान में रखा कीजिए चोड़ी चोड़ी मैं आपको वीडियो भी देता रहता हूं देखने के लिए या देखी इसमें मैं क्या बोलना चाह रहा हूं फिर मैंने लिखा था आपको मारा मारी चालू है 18,700 पर मारा मारी चालू है मतलब कॉल लाइटर भी दवा रहे हैं पूट लाइटर भी दवा रहे हैं इसको तो वो सब सारी चीजिए हैं मैं देता रहाता हूं उसको ध्यान में रखा कीजिए जल्दी मैं अपने profit share नहीं एक गाना मैं हमेशा आपको share करते रहता हूं नदिया चले चले ज़े धारा परशान हो ये तो इसको सुनिए बहुत ज्यादा परशान हो ये इसको सुनिए कहने का मतलब यह है सर जब तक आप अपने आपको strategy की उपर काम ही नहीं करना है आपको अपने उपर काम करना है जब तक आप अपने उपर काम नहीं करोगे तब तक आप strategy hunter बनके रहोगे और market आपका hunt कर लेगा शिकार कर लेगा market सर बहुत बड़ा शिकारी है market मेरे मित्र बहुत बड़ा शिकारी है आप से गलती हुई नहीं market नहीं आपका शिकार कर लेगा है ना अब आईए आते हैं कुछ अब देखिए थोड़ा से मैं आपनों को थोड़ा शा की बारे बता देता हूँ तो course का मामला यह है सर आपके सामने दी हुआ है मैंने telegram में डाल दिया और आपके सामने दिया हुआ भी है दो मन्त की फीस इतनी है एक साल की फीस इतनी है इसकी अलाव भी बहुत सारी चीजें है अगर आप interested हो तो आप join कर सकते हो तरफ से ऐसा कोई आपको संदेश नहीं है लेकिन अगर आपको लगता है कि हाँ मैं आपके अंदर कुछ कर सकता हूं आपकी ट्रेडिंग को मैं एक एज दे सकता हूं तो आप जॉइन कर सकते हैं जैसा कि आप टेडी में जुड़े हैं मुझे अपने बारे में आपको बताने घुरूत हैं नहीं क्योंकि 33 लिए नहीं है सब क्योंकि यह मेरा पर्सनल नंबर यहां पे दिया हुआ है आप कभी भी कर सकते हो और लोग होते ना एड़ टेलिग्राम पे मेरे को मैसेज करो तब मैं बताऊंगा ऐसा कुछ है नहीं सब जो है आप लोग का है और आपके लिए खुला हुआ है मैं भी आपके लिए उपन एपन हूँ मेरी लर्निंग भी आपके लिए उपन है इसे और आप मार्केट में बने रहें आपने आगल बगल आज-पास दोस्तों रिष्टारों को शेयर करें जिससे वो लोग भी कुछ ज्ञान ले सकें अगर वो लोग ये काम कर रहे हैं तो अब आईए ये सब सारी चीज़े मैंने आपको बता दी ठीक है अब आईए देख लेते हैं कि अभी निफ्टी की क्या सिच्वेशन बन रही है आने वाले टाइम में ये देख लेते हैं जैसा कि मैं आपसे कई दिन से कह रहा हूँ भया बियरिस मत होईएगा sideways to bullish का मामला चलना है क्योंकि weekly chart पे निफ्टी buy में है तो अभी आने वाले मंडे को हम लोग कैसे trade कर सकते हैं आने वाले मंडे को trade करने के लिए बहुत simple सी बात है सर कि अगर आपको market 30 नट के chart पे 5 की moving average के पास मिल गया तो इसको आप buy कर लेना क्योंकि market अभी uncharted हो रखा है कि आपको थोड़ा सा मैं a chart पे में बता देता हूं जिससे आपको थोड़ा सा knowledge मिल जाएगा कि अभी अभी देखिए अब ये जो हमारा ये fluid trade वाला indicator है हमको दो level बता रहा है सर दो level क्या बता रहा है इसको mark कर लेते हैं कि अभी मैं आप लोगों को finnifti बता दूंगा उसक देख लेते हैं एक ही level बता रहा है और एक ही level बता रहा है अब ये दोनों level हम लोगों ने हाप मार कर लिए अब आ जाते हैं हम लोग घंटे भर के चार्ट पर 30 मिट के चार्ट पर तो 30 नट के चार्ट पर आके हम लोग देखते हैं सर जो हम लोगों ने अभी जो लेवल मार किये उन लेवल के क्या डेफ्थ निकल लई है यह बाद डेफ्थ डिफ्रेंशियेशन पर भी डिस्कस कर लेंगे वह लेवल जो निकल लए हैं 18,842 से 18,880 मिला आप जुला कि 19 हैर क लेवल मार्केट क्रॉस करता है तो हम लोग यहां पर इसी का stop loss रखे इसी लेवल के midpoint का stop loss रखे हम लोग उपर की तरफ जाएंगे उपर की तरफ ट्रेड कैसे करेंगे क्योंकि अब चार्ट जो है आपका uncharted हो चुका है अब यह आगे आपको कोई लेवल नहीं दिख रहा क्या डे चार्ट में आगे कोई लेवल दिख रहा है यह भी आप देख लो कि यह चार्ट में भी कोई लेवल नहीं अब ही आपको जाए अब कैसे टार्गेट करेंगे कोई बात नहीं टार्गेट डिसाइड कर देते हैं कि अब आगेट करने के लिए आज आज आओ 30 मिनट और इसको थोड़ाचा बढ़ा कर दिया अब आप इसमें एक इंडिकेटर लगाओ दनादन कि अधिलेगा मिलेगा को हटा देते हैं तेर के लिए इसको हटा लिए अब आप आजाओ पाइवर्ट पॉइंट में मार्केट आपको कुछ ना दीके पाइवर्ट पॉइंट में फटाक से आईए आप देखिए हमारा जो पहला टार्गेट होगा अठारह जार नौस अब पाइवर्ट पॉइंट को आप इसमें कर लो कैमरीला में कर लो कैमरील अच्छे लेवल देता है यह टेडिशनल है कैमरीला कुछ बताए नहीं रहा है कैमरीला का कैमल गया हो क्या इस्टेंडर्ट पर ही आजाओ साथ कैमरीला या स्टेंडर्ट दोनों में से आप एक यूज कर लेडिशनल अब देखो मार्केट का अगला टार्गेट जो होगा वह आपका होगा 18,950 फिर अगला टार्गेट होगा मार्केट का आपका 19,150 पचास-पचास-पचास पॉइंट का दिखा रहा है आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है सिंपल सिंपल 15 मिनट का चार्ट लगाईएगा पास की मूविंग अविरेज को फालो करते जाएगा जहां तक जाएगा वहां तक जाईएगा प्लस यह पाइवट पॉइंट लगा लीजेगा as simple as that अब आईए थ देखो अभी इसमें डेर सारे सपोर्ट रेस्टेंस है तो पाइवट पॉइंट को हटा देते हैं तो तीस मिट पर आजओ फिन निफ्टी का डे चार्ट क्या बोला है कि यह अभी थोड़ा सा मामला इसका गड़बर है और यह थोड़ा सा यहां से अठ्ठा उन्नीस आर एक 284 का जो सपोर्ट बन रहा है यह इसको ले जाएगा 19,800 तक ठीक है यह दो लेवल आपके निकल के आगए अब आप तीस मिट पे सीधा सीधा चले आओ 30 मिट पे जो आप सीधा सीधा जाओगे सर तो आप देख रहो कि फिन निप्टी 200 की मूविंग एवरेज की उपर है अगर इसके उपर ही खुलती है तो पहले 15 मिट का वेट करके आप देख लेना कि मार्केट क्या यहां से नीचे आ रहा है या इसको तोड़के उपर जा र यह क्या होने वाला है इस में क्योंकि यह भी इसका अभी lets hvad ए क्ट ईकरिए है और आपका फिरा आ आते हैं बैंक निफ्टी में verst斤 में थोड़े सिस समस्या है तमस्या यह है कि निफ्टी अपने all-time high के आसपास खड़ी है और bank nifty नहीं है तो हो सकता है मंदे में निफ्टी और bank nifty का जो correlation है सर्थ उसके इसाब से बता रहा हूं हो सकता है मंदे में market sideways हो जाए क्योंकि बैंक निफ्टी अपने बैंक निफ्टी जो है अपने all-time high के आसपास है ही नहीं है ना साब नीचे आ गए थी परसों गिर के 500 पॉइंट हां तो जब तक बैंक निफ्टी अगर 40-44 को क्रॉस करती है तो आप सीधे जाओगे यहां पे 44-500 के लिए आप जाओगे इस आप यह देखिए और अगर इसके नीचे आती है और एक बेरीस केंडल वनाती है 15-minute की नीचे की तरह फॉल अप देती है तो आप इसी के उपर का स्टॉप लॉस रख लेना आप यहां तक आ जाना तो वह 40-303 सी इतना सिंपल सिंपल सा है ज्यादा मैंने आपको कुछ टेक्निकल चीज नहीं बताई है मैंने आपको लेवल टु लेवल प्ले आउट कैसे करना है वह बताया है आपकी हाथ में आपके प्राइस का अवरेज है सारा सब कुछ है वह आपको मार्केट में इंडिकेशन देता यह बताई अंष्य लगति में आया है मैसेज में कि कुछ these talks का अभी क्या मौदा चल सकता वो मैं बता देता हूं क्या मामता सकता है मैं आया है मैं और फिहनम हाओ यडिए Ciri सिस्टी अंडừa सब्सक्ति कि बता दियर एट कि मैं आपको बता दिता हूं । मैं मामला क्या चल ला है और ये डियर सी डि सी मैं आपको क्या मता छान को ला Cela मुझे कि मेरे को नहीं पता है ना सर कि आप कहां पे हो आई यार सीटी सी पता देता हूं लेकिन क्वेश्चन क्लियर होना चाहिए सर तभी तो आंसर आप आप गलत पूछो को फिर मैं गलत जवाब दे दूंगा आप एकदम पॉइंट पूइंट पूइंट आपको जवाब मिलेगा वीकली में भी बाई है आप्शन बताईए सर किस कॉल आप्शन में हो किस इक्स्पाइरी में हो बोल के बता दो ना सर माइक आउन कर लीजे बोल के बता दीजे एक गंटे में बता दो है एक घंटे में आए आई आर सीटीसी बाई में ही ए तेल में नहीं है यहाँ पे आ कर दो रुख सकता है 680 के आसपास आके IRCTC रुख सकता है क्योंकि यहां पर इसका एक कि रजिस्टेंस बन रहा है कि IRCTC हो गया और दूसरा क्या है कि 950 का सी ऐड डरेट बारेट कब का है अब फिर देखें फिर मेरे को पूछना पड़ रहा है जून का है जुलाई का है कब का है सर जून का जून का जून का 950 का सी ठीक है भी जून में अभी कितना दिन बागी है विए 17 तारीक हो गया आपको 21 तारीक 27 तारीक को निगलना इसमें 27 या 28 में पता देता हूँ कि कि प्सक्षब अजन का जून का जून का जून का हाँ कि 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 आयाइर सिटीट सी में अगर मैं जून तक की एक्सपारी का देखू सर जून तक की क्सपारी है आप लोग अपना प्लीज माइक आफ कर लीजिए यह वीडियो यूट्यूब पर भी जाएगा आई यार सीटी सी का अभी में जून में जो टार्गेट देख रहा हूं सर वो नियर बाउट मैं 700 तक का देख रहा हूं साथ सो तक का कर लूँ फिर उस पर भी आते हैं अभी जो मैं जून जून का मैं टार्गेट देख रहा हूं जून की एक्सपारी तक का वो मैं 700 तक का देख रहा हूं टार्गेट से ज्यादा मैं आपको इसमें स्टॉप लॉस बता देता हूं कि सर आप IRCT में स्टॉप लॉस कहां लोगे IRCT का इस टॉप लॉस आप लोगे खेसो पच्पन पर खेसो पच्पन पर आपका इस्टॉप लॉस होना चाहिए IRCTC में क्योंकि एक घंटे में यह वी वेप से पीछे हुआ है चेसो पच्पन का आप स्टॉप लॉस लो गया IRCTC में इधर अगर यह उपर जाने लगा तो वारे ने आ रहे हैं यह आपको प्रॉफिट मिलेगा ही मिलेगा ठीक है इसके बाद कौन सा स्टॉप था सर ICICI ICICI Bank E A N K ICICI Bank Sir Day Chart पे देख लेते हैं क्या मामला चलना है weekly पर क्या मामला चलना है ICICI Bank में अगर आपको trade बनाना है अगर swing trade करना है तो आपका stop loss 924 है मेरे ख्याल से यह up ही है यह down नहीं है यह up ही है यह down नहीं है यह down कब होगा जब यह 920 के नीचे आ जाएगा तब यह down होगा उसके पहले अभी यह down नहीं होगा उसके पहले यह down नहीं होगा 920 के नीचे इसको down नहीं मना जा सकता है क्योंकि अगर मैं आपको SBI दिखा दूं कि से रिलेटेड मैं SBI दिखा दूं SBI में मैं ट्रेड में हूँ और SBI में मैं यहां से ट्रेड हूँ जब 20 की moving average के नीचे आया था तब से मैं ट्रेड में हूँ और यह काफी पर अपना ट्रेड लिया था और इसकी उपर का इस टॉप लॉस था अब तो खरो इस टॉप लॉस भी खतम हो गया तो अब मैं देख रहा हूं कि अगर यह 50 के नीचे अगर सस्टेन कर गया 50 के नीचे तो तगड़ा यहां तक यह जाएगा 500 तक नहीं जएगा तक मैं यकलने वाला हूं और क्या मैसस थाम जो मैंने लिया आई सी आइस ए किरThose वो मैंने बताया अब आते हैं एक्सिस और स्द्स का कालभाई किया है गुरू जी ओके एक्सिस बैंक में पहाइत ही जवर्दस्ट दू इन दस्त बुली से फिसले महीं ने एक्सिस बैंक में आप लोगों को सायद मैंने स्क्रीन शॉट शेर भी किया था इस्टोनेज के एक लाट में 35 का प्रॉफिट चल ला था अगर आप लोगों ने मेरा वह स्नैप्शॉट देखा होगा तो और अगर किसी ने लिया होगा तो उसक का आप्शन लिया है एक्सिस बैंक में आप लोग भी ले सकते हो दस बारा परसेंट दूर का आप इस टोनेज में उठा सकते हो अगर कोई दिक्कत होगी तो आप मेरे को फोन करके पूछ लेना उसमें एक्सिस बैंक भीया तगड़े तरीके से बाई में है निप्टी बाई में है एक्सिस बैंक में आप कॉल आप्शन में हूँ एक्सिस बैंक में जो आपका इस टॉप लॉस है सर वह मैं आपको बता देता हूं इस टॉप लॉस आपका बनेगा 960 रुपए एक्सिस बैंक का और SDFC-AMC SDFC-AMC HDFC-AMC SDFC-AMC में आते हैं सर SDFC-AMC weekly में बाई है लेकिन अभी यह थोड़ा सा रिट्रेस करेगा अब मैं आपको बता देता हूं कहां तक रिट्रेस करेगा day chart में 20 की moving average की उपर है सर और most probably अभी यहां से भगेगा weekly chart पे और आप मंथली पर भी जाके देख लो यह तकड बाई में है तो आप इसमें call side में बैठे हूं तो मैं आपको बता दे रहा हूं आपका stop loss कहां है आपका stop loss बनेगा सर वो 1871 के नीचे ही है और 1871 को भी अगर मैं safe करना चाहूं आपके लिए तो 18555 का stop loss बनेगा SDFC-AMC में मिला जुला कि यह stock buy में ही है still में नहीं बाई में ह नहीं है यह stock याद रखिएगा और किसी का कोई stock जिसमें दुविदा है या जिसमें कोई फसा है रोहीनी जी पताएं आपका क्या कोश्चा करी रहा है क्या मैं किसे बताईए किस stock में ICICI bank का July expiry का 990 का call खरीना मैं मुझे दोनों खोलने दीजे ICICI bank हाँ जी अब मेरे को sensible पर आने दीजे फिर मैं mark out करता हूं फिर मैं वहां से आपको बताता हूं मैं मैं वैसे भी आपको बता दूंगा मुह से लेकिन आपको समझ में आना चाहिए इसलिए मैं आपके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूं रहा हूं है ना कि वह आपको समझ में आना चाहिए कि मैं ऐसा क्यों बोल ला हूं मैं तो अभी तुरंट बता दूं कि उपर जाएगा नीचे आएगा आप समझिए कि वो क्यों उपर जाएगा और क्यों नीचे आएगा है ना आप इस बात को समझिए आपका समझना जरूरी है और मेरा तरीके से बताना जरूरी है आप आप ट्रेड जुलाई महिने में हो ना अची इसी आई सी आई बैंक अब मुझे काल आप्शन मताये मैम अची का कॉल है बहुत ज्यादा ओट्यम हो गया जैसा लग रहा है ने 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 कोई OTM नहीं आपने बहुत तरीकी की कॉल चुनी है don't worry about that कोई OTM नहीं है Around 9 रुपीज का मैंने खरीदा है तो लबग 6,000 कुछ investment है हाँ तो अभी मेरे खिया से आपका 1,500 रुपय का loss दिखा रहा होगा हाँ हाँ अब हम लोग आपको आपको बताते हैं ICICI bank की metallergy क्या है ICICI bank अगर आप मेरे हिसाब से ICICI bank में चलो एक नट मैं इसका मंसली चार्ट देख लेता हूं तो जी टेली चार्ट वीकली चार्ट क्या बोला है और टेली चार्ट क्या बोला है ठीक है आप ICICI bank में जो अपना stop loss रखोगे मैं copy pen पे note कर लोगा आप हाँ ची ICICI bank का जो stop loss है वो है आपका 920 रुपए अगर यह 920 रुपए के नीचे चला गया तो आप इसमें से निकल जाओ जब भी आप option में हो आपने option ले लिया no doubt ले ले ATM ले लिया ATM ले लिया never don't worry ever है ना चार्ट पर आपको समझना है कि चार्ट क्या बोला है क्योंकि option आपका चार्ट से ही चलेगा जी अप्शन डेरिवेटिव जो है वह आपका चार्ट का यह पार्ट है ना अभी आने वाले टाइम में अगर मैं इसका टार्गेट बोलू तो 970-980 के आसपास का है है ना अब आगर आईए अगर आपका लॉस है 4000 रुपए मतलब इस ट्रेड में आपका 4000 रुपए से ज्यादा लॉस ही नहीं मैडम पहली बात दूसरी बात अगर ट्रेड करता हो तो अगर चार है का लॉस दिखा दिया है और आपका 6000 का आपशन है तो अगर टेड करता हूं तो अगर चार है आपने 6000 का 2,000 के लिए आप रुख सकते हो क्योंकि आने वाले टायम में आप जिस तरीके से निफ्टी देख रहे हो और जिस तरीके से बैंक Nifty का आपने मुवमेंट देखा है कल और निफटी का भी मुवमेंट देखा है मैडम उस तरीके से मार्केट अप में है तो इस ट्रेड में पूरी संभावना है मार्केट ऊपर जाए है ना है टो आप आई ये फीक्ली चाट्ट पे हम लोग इसका थोड़ा सा एनलाइज कर लेते की विक्ली चाट पे क्या बोला है यह े विक्ली चांट पे यह जो मैं आपको 920 920 का दे रहा हूं यह इसका एवरिज परिसंटायल का जोन है विक्ली चाट पे आपका मैं तो कहूंगा कि आपको 900 तक्का तो वेट करना चाहिए क्योंकि आपका मैक्स लॉस इसमें 6000 का है जो भी आपने प्राइस पे लिया है और जो 6000 का लॉस हो आपको तुरंद नहीं होगा इसी महीने में नहीं होगा वह आपको होगा मैं आपको बता देता हूं आपको कब होगा 6000 का लॉस वह 6000 का लॉस इग्जैक्टली आपको 20 तारीख के बाद होगा जुलाई और अभी आप खड़े हो मैडम आज 16 जून पे खड़े हो आप कि तारीख हो भी अरे यह तो अगस्थ हो गया अभी आज आज आप 17 जून पे खड़े हो ठीक है एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा बारत तेरा दिन तो इसमें हैं आपके पास ठीक है जी देर थर्टीन डेज इन दिस मन् और तेरह और भीस किता होगा वीज दस तीन तिन तैस निर बाउट आपके पास 30 तू 35 डेज इस ट्रेड में वेड करने के दियें अब आप हुआ जी घरररा कॉंसरै पानी पहुत हुआ ता पी भी फिर बताते हैं कि मैंने एक रिलाइंस का ट्रेड दिया है आपने अच्छा आपको दो दिन पहलेही जुड़ा ही तो आपने लिए ही शिर्ट कि रिलाइंस का मैंने वो दिया क्या कहते हैं ऑप्शन दिया है बहुत तगड़ा काम कर रहा हूँ अभी उसको भी मैं आप लोगों को थोड़ा सा को मैं आप लोगों को अब्जर्व करवाऊंगा कि वह क्यों चला रिलाइंस और पिछले महिने में हम लोग रिलाइंस के ट्र आलेसिस थी फिट फ्यूचर है ना इसमें आपका फ्यूचर भाई था और जिस आप्शन से हैज किया था वह आईटीयम आप्शन था इंदमनी इंदमनी आप्शन था वह तो उसमें यही था कि अगर रिलाइंस चलो नहीं चला तो क्या होगा मेरे को कितना लॉस दे सकता त एक फ्यूचर ट्रेड में आप लोग देखते हो कि प्रफिट दिखाता है पचार से रूपए और लॉस दिखाता है पन्दरह Waar रूपए दिखा देता है और हूर चानी सीया रूपई दिखा देता है ऐसे धिखाता है धिजू यह तरीकर से गैसे पीचिंचर एज मैं कि मैर पहले अपने लॉस को पकड़ो कि पहले आप अपने लॉस को पकड़ो मैं आपको बताता हूं एक नंदी पहले महीने एक्सिस बेंक का ट्रेट दिया गया था आपका यह क्या कहते हैं बहुत सारे लेकिन एक्सिस बैंक ने उसमें एक्सेप्शनली परफॉर्म किया जैसे कि आज आज आपने मैम छह हजार का ये खरीदा रिलाइंस का एक्सिस बैंक का जो हम लोगों ने आप्शन लिया तो एक नट मैं टेलिग्राम पर देखता हूं कि अगर वो ट्रेड है या नहीं वो मेर एक नट दीजिएगा अजी अगर अगर देखिए मैं टेलिग्राम में फिर से डाला हूं देखेगा आप लोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगो कि क्या यह था जून साथ 9 33 साथ जून में 9 33 का ट्रेड था जाते हैं मैं अपने टेलिग्राम पर खुद ही मैं स्क्रीन शॉट नहीं ले सकता मैं आपको कैसे दूं नौ तेमन्थ आप जून चलते हैं कि कि आइन थर्टी थी आगे नाइन थर्टी थी अगे इन थी यह दिख यह लगा ट्रेड देक्या आप लोग देखा आपने सेम ऐसे ही ट्रेट था एक्सिस बैंक का ये 32 यार का था इसने जो टोटल प्रॉफिट दिखाया था इसने 40 यार का दिखाया था देखे 32,000 चल ला था तो मैंने स्क्राइश बैया था और ये मैंने अपने छोटे काउंट कर दिया मैं खुद इसमें नियर बॉट बीस लॉट के साथ था मैं इसमें और ये 6 रुपए 290 पैसे पर खरीदा हुआ था और एवरेस था इसका 6 रुपए 290 पैसे पर 1200 का लाट था तो 12 चके 70,000 का था है ना मैं जैसे आपने अभी ICICI bank का लिया है और ये पूरे महीने पूरे 60 दिन का ये trade था जैसे अभी मैंने आपको बताए कि आपके पास days कितने उस days की calculation के basis पे एक जो stone age की calculation होती है वो 40-55 days की होती है calculation है ना मैं तो एक छोटे से trade में 40-50 दिन बैठना पूरे मतब नियर बाउट one and a half month बैठना भी अपने आप में बहुत बड़ा patience होता है क्योंकि during that period वो trade कभी minus में चला जाता है कभी plus में चला जाता है minus में चला गया दिखे minus में आपको 1000 से जादे का last तो देगा ने लेकिन जब ये plus होना शुरू होता है कभी 2000 हो गया कभी 4000 हजार हो गया कभी 10,000 हो गया कभी 15,000 हो गया तो आपको यह होता है ना कि चलो आप इसको काट देते हैं है ना आप इसे play out कर सकते हो आप डाउन पे no doubt लेकिन what is your patience level ये देखना थोड़ा सा जुरूरी हो जाता है तो अगर आप इस तरीके के 5 ट्रेड लेते हो पांच ट्रे और 30K की investment है तो 30K का आपका loss भी है है ना साहाब अगर आपका 30R की investment है तो 30R का loss आप पकड़के चलो है ना investment equal to loss है ना अगर इस जो जो एनालिसिस पर ये ट्रेड दिये जाते हैं 5 में से 5 ही तो fail नहीं हो सकते हैं है ना मैडम कोई दो तो पास निकलेंगे तो इसमें हमेशा आपका ratio होता है 1 is to 7 का 1 is to 8 का no doubt 1 is to 8 का ratio होता है अब दो भी आपके चले गए तो आपके 60-70,000 रुपय अराम से निकला आते हैं आप सोचिए मैं इसमें 20 lot से था आप इसमें गुड़ा भाग करके देख लिजे कितना बनता ह कि मेरे गुरुप में ऐसे ऐसे लोग थे नाम नहीं लेना चाहूंगा आप या अपर लेकिन ऐसे ऐसे लोग है जिन्होंने की ओल जून के इस टोन एस को जुलाइं में बुक किया है सबसे बड़ा जो प्रॉफिट आया है मेरे सभेरे के मार्निंग वाले गुरूप से आया तीन लाख साड़े तीन लाख में आपको खोने के लिए मात्र डेढ़ लाक रुप है जो मैंने आपको बोताया क्योंकि आपके पास पचास आपके पास पचास दिन का टाइम लिवरेज है पचास दिने बहुत सारी चीजे होती है अगर आप थोड़ा सा अटेंटिव हो है ना अब एक ही ट्रेड मुल्टिपल प्रॉफिट अब देखिए यह 32 आर का जो जो इसने टोटल जो 40 आर का जो प्रॉफिट दिखाया था इसमें यह कई बार 10,000 के उपर गया है कई बार 15,000 तका है लेकिन मैंने इसको बुक नहीं किया था नहीं किया रही आफ करता देता फिर नीचे आता फिर में नीचे से उठा लेता उने बाचांको ने करता है परसन टू पर्सन की वे आपका कैरेक्टर का ऐसा अपकी साइकलोजिक कास्थी निफार कि यह इंड़क्ट ते बाट आए मोग आ यह वे कि मैं थोड़ी सी observation थोड़ी सी analysis देना चाहा रहा था कि आपने trade गलत नहीं दिया है लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि आप उसमें से निकलोगे कब आपने इंट्री तो कर दी तो मार्केट देगा आपको आपकी अनाल्सिस ठीक है यह भी तो आप घुस्तो लिए और लेकिन आप निकलने वाला भी तो दरवाजा पता होना चाहिए ना मैंडम वह चीज मैं आपको बताना चाहा रहा हूं कि आपकी इंट्री के पहले आपके ल अब वीकली में आप देखेंगी मैडम आप यह फ्लूइड ट्रेड नाम का एक इंडिकेटर है इसको आप लगा लो कि इसको आप लगा लो कि इसमें कोई दिक्कत आएगी अगर आपको मेरा नंबर यह है 85888-18434 इस पर आप कभी भी संपर कर सकते हो 24 इंट्यू 7 24 इंट् इफ्रेंट कंट्री से हैं उनके साथ ट्रेडिंग चलती रहती कुछ ना कुछ क्लासे चलती ही रहती है तो मैं उसमें भी रहता हूं तो आपका फोन कभी भी आएगा उठेगा और अगर नहीं उठा तो जवाब आपको अगले पांच मिनट दस मिनट के अंदर मिल जाएग तो ट्रेड में डरना मना है आप अपना स्टॉप लॉस लेकर जाओ दूसरी बात मैंने आपको बता दिया इसमें से आपका चार हजार से ज्यादा लास होने वाला ही नहीं है वो भी कब होने वाला है जुलाई के फस्स सेकंड वीक तक तो आप इसमें बने रही है मैंने I-A-N-C-E रिलाइंस आप कुछ भी बनाते हो आप सेलर हो आप हो सेलर आप हो बायर आप हो हैजर कुछ भी आप हो इन तीनों केस में एक चीज़ मैंडेट एंड कमपलसरी है जानना वो है मार्केट की डायरेक्शन मानते हो आप लोग इस बात को कि मार्केट अप है या डा उपर जायेगा या नीचे आएगा आप देखो कि मैं आपको रेलाइंस का ट्रेट बता देता हूँ व कि ऐक नट मुझे अपने मोबाइल में देखने दीजिए उसे का को कि रिलाइंस का क्या है वाइं किया है रिलाम्स कि आई वोल्डास रिलाइंस रिलाइंस का ये देखिए आप फुले आता हूं रिलाइंस कि आता हूं रिलाइंस कि आता हूं रिलाइंस का सी जो मेरे पास बाई हम है वह नियर अबाउट है पांच रुपए 27 पैसे से बाई है और आप इसका देख लोगे लॉट साइज है आपका अब अभी इस ताइम में चल ला है मेरे मोबाइल में जो दिखा रहा है अभी इस ताइम में चल ला है रिलाइंस इसमें 24 रुपए 60 पैसे पर चल ला है इसमें एंजिल ब्रोकिंग बता रहा है चोविस रुपए 60 पैसे जो भी बता रहा है दस भी स्पाइंट का अंतरव इसको छोड़ी अब रिलाइंस मैंने क्यों दिया रिलाइंस से मैं पिछले महिने भी ट्रेड में था रिलाइंस को मैंने क्यों दिया अब आप आजाएए वीकली की चार्ट की अनालिसिस पर रिलाइंस देखिए यह जो ब्लू लाइन के ऊपर जो यह कंवर्ज कर रहा है अपने आपको यह मैं इसको लाल लाइन से खीचता हूं तब आपको पता चल रहाएगा यह आजो यह यह ब्लू हाली है पचास की एम में है न जाव कि यह मेरे नजर में बहुत दिन से थी यह मेरी नजर में बहुत दिन से थी और यही मेरा ट्रेड लेने का रिजन की रिलाइंस अपने आपको यहां पर एवरेज कर रहा है अब देखे रिलाइंस फट गया और रिलाइंस अब कहां तक ज आना चाहते हो रिलाइंस में तो आप टार्गेट क्या मैं बता रहा हूं कि 2750 का टार्गेट है 2550 का एवरेज परसेंटाइल हुआ अब 2800 वाले में यह यह बाई है इसको आप बाई करो इसको आप डन करो इसका मैं स्क्रीन शॉट लेके मैं आपको इसमें लुप में दे देता हूं आप इसको मंले को कर सकते अब देखें इसमें 2550 क्या ही इसमें आपको लगना है काम 2550 का अमाउंट लगना है मेरे खिया से आप 2550 खोने के लिए तैयार हूं वैर वैर ऐसा थिंक ठीक है तो यह आपको पैसा दे कर ही जाएगा जाएगा और आप थोड़ा सा और इंद मनी में रहना चाहते हो मतलब आउट आप दा उस पे नहीं होना चाहा रहे हो आप कि आप 2780 वाला भी भाई कर सकते हो कितना लगेगा कि लगेगा आपका 7550 तो आप लिख सकते हो डायरी पे अठाइस सो मैं दोनों को पोस्ट कर दे रहा हूं यह दोनों यह इस ट्राइक प्राइस है आप इसमें से दोनों ही बना सकते हो यह मैंने आसे रिलाइंस को क्लिप क कर दिया और मैंने इसको जाके टेलिग्राम में इस्त कर दिया control V मैं दिक दिया make TOSITION in any one Option कि एज पर को कि फंड कि इस तरीके से मैंने आपको एंजी सी दिया था वो टास्ट भी देखे रखता है अब आपको एक ट्रेड और दिखा देता हूं इसमें मैं हूँ अभी और बड़े लॉट में हूँ एंजी सी में रिलाइंस होका है यह ओएंजी सी अब आई ओएंजी सी ओएंजी सी में देखिए एक डेपे जब यह 200 की मूविंग एवरेज पर टिपपे खा रहा था तभी मैंने इसको बाई कर लिया था ओएंजी सी में जो मेरी पोजीशन है बनी हुई है तीन रुपए दस पैसे पे 3850 का लॉट है 3850 का लॉट है और 455 पे इस टाइम चला ओएंजी सी टोटल एक डेड़ रुपए का इसमें प्रॉफिट चला है जिसके इसाब से अभी अभी मेरा एक लॉट का प्रॉफिट न का इसमें प्रॉफिट यहां पर आसपास है देखिए मैं एकदम बॉटम में पकड़ा है इसको ओएंजी सी के चार्ट की साब से मैं ओएंजी सी का चार्ट में यहां पर लगा लेता हूँ ओएंजी सी ओएंजी सी का टार्गेट अभी जो मैं लेके चल ला हूँ ओएंजी सी का टार्गेट है 168 रुपीज और जिस दिन ही 168 रुपीज चला जाएगा ओएंजी सी मैं कर लिए दन कर लिया और मैंने इसको अपने कॉस्ट पर लगा दिया थी रुपई दस पैसे लगा दिया पर मैंने इसको 168 भगा के देख लेते हैं अगर मेरे टार्गेट को वीट कर देता है चलिए 165 भी चला जाता है और 19 जून की जगह पे आपका 19 जून है 19 जून की जगह पे कर देते हैं जुलाई में ले आते हैं चलिए 10 जुलाई तक ले गए तब भी आपको 16,000 रुपए का प्राफिट दे के जाएगा ठीक है मैं अब इन सारों को रिसेट कर देते हैं तो मैं आपको पता देता हूं मेरी इंवेस्टमेंट कित्वी है मेरी इंवेस्टमेंट है मात रिस में 11,000 रुपए की और 11,000 रुपए में यह अभी मेरे को 4,000 रुपए दे रहा है तो ROI क्या निकली परसेंटेज वाइज ROI क्या निकली 4,000 रुपए दे रहा है डिवाइट इड़ बाई 11,000 वन वन इन्टू हंड्रेड यह अभी मुझे 36 फर्सेंट कि आरोइ दे रहा तो है है आपको सम्झ में आई हैं है तो यह सब सारी चीज है यह सब सारी चीज देख लेते हैं लेने के पीछे रीजन क्या है वोल्टास को अभी आप वीकली चार्ट पे अगर आप देखोगे वीकली चार्ट पे अभी जो इसका जो सबसे बड़ा हाडल बन रहा है 20 की मुविंग एवरेज और 200 की यहां पर खड़ी है इसने बीचे प्रॉफिट भी दिखाया था अभी यह एक लॉट में 6500 रुपए के लॉस पे चलना है बट यह लॉस में नहीं होगा अभी क्योंकि नोशनल लॉस है जो अभी आप के पास से डिसपीर हो जाएगा आने वाले दिनों अभी इसमें मेरा स्ट टोटल इंवेस्टमेंट है बोल टास की वह 600 का लॉट है और मैंने 5 रुपए 10 पैसे 5 रुपए में लंब सम आप सब्सक्राइब तो छे पचे तीस तीन हैयार का मैंने यह आप्शन खरीदा है अगर यहां पर आगए तो मेरा 1.500 रुपए से जादे का नुकसान नहीं है प है बहुत है इसमें एक आपको बता देता हूं मेरे पास कौन वह से इस तोरा सकते हैं यहां और यह इस तोरा बता सकते हैं इस्टोन की इस्टोन में है एल्टी आयं में Mda में नौकरि में है में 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 मैं में मयाइ में ये लवाम मुजा कैमिकल में आपको बताई दिया SBIN है Reliance है ONGC मैंने आपको बता दिया मारूती में भी है Axis Bank में भी है Asian Pant में भी है Indocent Bank में भी है RT Industry में भी है इसके अलावा भी और है 8-10 इसके अलावा और भी है 8-10 कोई जरूरी नहीं है सरे ATM से 10% के नीचे कोई जरूरी नहीं है अच्छा और भी नीचे जा सकते हैं और भी नीचे जा सकते हैं इस्टोनेज की जो calculation होती है सर वह आपकी होती है actually option की intrinsic value और time value पर आपने शाहिद ध्यान दिया हो कि कोई भी option हो चाहे stock का हो चाहे future का हो उसमें दो चीज़े होती है एक होती है intrinsic value I & T value एक होती है time value इन दो values को calculate करके इस्टोने इसकी calculation निकाली आते मैं देता रहता हूं उसकी आप चिंता मत कीजिए मैं देता रहता हूं वो आपको time to time जैसे मेरे को अब देखे मेरा जो बनाने का तरीका है मैं थोड़ी सी aggressive trade करता हूं तो मैं option के भगने के पहले ही मैं बना देता हूं क्योंकि मुझे मैं मुझे पता है मेरा उसमें ज्यादा loss नहीं है एक lot का अगर मैं loss पकड़के चलो तो trade से 2,000 रुपए होते हैं 20 lot में आपका हो गया दो दुनी चार 40,000 रुपए इतना 45,000 रुपए का मैं अपना एक इस्टोनेज में loss मान के चलता हूं उसी हिसाब से मेरी trading होती है आप लोगों मैं देता हूं आप लोग अपनी प्रद्धा के अनुसार इच्छा के अनुसार अपने फंड मैनेजमेंट के अनुसार उससे बना सकते हो एक lot दो lot तीन lot क्योंकि मुझे पता है मुझे बात बहुत अच्छे तरीके से पता है कि अगर 15 में से 5 वीच ले गए तो 15 से 20 लाग रुपए कहीं नहीं गया है यह अब आपको calculation से मालूम हो गया होगा मालूम हो गया कि नहीं सर बताइए तो अब दूसरी बात एक चीज तो मैं यह करता हूँ मेरे पास trading की बहुत सारी विधिया है एक चीज मैं यह करता हूँ दूसरी चीज अभी आप लोग उने कुछ दिन पहले देखी होगी एक option मेरे पास लग्की रखा है यह है 19 हैर 500 सारी 20 हैर का put है 20 हैर का put है वो मैंने इसको 20-20 lot में मैंने sale करके डाल दिया है यह मेरी यहाँ पर selling है 1045 के आसपास अभी आप 20 हैर का put देख रहा हो यह 1145 के आसपास की selling है और यह 1025 के आसपास चल ला है एक lot में यह मुझे near about 7,000 रुपए दे रहा है एक lot में है ना सर एक lot में 7 रुपए दे रहा है मैं इसमें 20 lot से हूं तो 1.40 lakh का इसमें चल ला है और भी कुछ सारी selling है दूसरी बात तीसरी बात हाँ टेलिग्राम में मैंने दिया था मैंने sale करने के बाद उसका photo खीच के भेज दिया था है ना और तीस तीसरी बात यह कि जैसे आप इस पर आ जाओ निफ्टी पर आ जाओ और निफ्टी जुलाई पर आ जाओ निफ्टी आप जुलाई पर आ जाओ ठीक है साहाँ निफ्टी जुलाई में मैं आपको option chain खोल के बता देता हूं तो आपको ज्यादा समझ में आ जाएगा strategy builder analyze option chain यह रहा है थोड़ा सा समझनी कोशिश कीजिएगा सर आप स्टाक मार्केट में कई तरीके से पर यह 22 जुन का है आप 27 जुलाई पर आ जाओ तो मैं थोड़ा सा छोटा कर रहा हूं इससे आपको समझ में आ जाए control minus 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 ज्यादा ही छोटा हो गया और बढ़ा करो और बढ़ा करो ठीक है जी अब में अलफा बीटा गामा डिल्टा बहुत सारा चीज़ आ गया है एक पर लॉट अब इसमें क्या करना है अब आपके सामने LTP भी हो गया आशा करता हूं कि आप लोगों को दिख रहा होगा प्लस कर देते हैं थोड़ा सा और बढ़ा कर देते हैं अब दिख रहा हो अभी क्या चला है मार्केट 19 से आर के आस पास चला है है ना जी आपको पता है यह OTM है और यह OTM है ठीके साम मैने PUT SIDE में पुट साइड में यह सारे STREIKE PRICE बेच दियें और similar to that CALL SIDE में यह रहा का CALL SIDE कॉल साइड में मैं ने सारे STREIKE PRICE बेच दियें जिदेने मुझे liquidity मिली उसके इसलाद से सरे ही बेच दी कहने का मतलब निफ्टी जुलाई में जितने अभी स्ट्राइक खुले हैं OTM में ATM से एक पॉइंट नीचे कॉल ATM से एक पॉइंट उपर पुट सारे मैंने उठा के बेच दे कहने का मतलब निफ्टी जुलाई को मैंने पूरा बेच के रखा है ये इसको को बोलते हैं Brutal Selling सब कुछ उठा के बेच दिया है सर अब ये मुझे बिना पैसा दिये जा नहीं सकता है अब मेरे को बैठ के क्योड टाइम का इंतजार करना है और मेरे को क्योड पैसा इससे निकालना है खाना टाइम एलू खानी आप लोग जानते होगा अगर आप में से कोई भी अगर Seller होगा है Selling के बारे में जानता होगा तो उसको ये बात पता होगी इसमें टाइम का ही पैसा मिनना है ठीक है जाब बहुत सारी विधियां है सर Trade करने की बहुत सारी विधियां है Trade करने की अब मेरे पास ये सारी ही सारी मैं Option Seller भी हूँ मैं Buyer भी हूँ मैं Hazard भी हूँ मैं Arbitrage भी बना देता हूँ मैं Synthetically भी Buye करता हूँ बहुत सारी चीज़े मैं करता हूँ और मैं चाहता हूँ कि उन सब सारी चीज़ों पर आप लोग आए उन सब सारी चीज़ों पर आने के लिए बहुत सिंपल सी बात है सर आपको कुछ नहीं करना है आप क्योल चार्ट को एनलाईज करना सीखना है N I F T Y 50 आप क्योल और क्योल चार्ट को अनलाईज करना है क्योंकि आप सेलर हो बायर हो हेजर हो तीनों पोजिशन में सर एक चीज़ जो मैंडेटरी और कंप्लाइंट है वो एक ही चीज़ है कि आपको चार्ट की अनालिसिस आनी चाहिए आनी चाहिए कि नहीं आनी चाहिए सर बताएगे और दूसरी बात अब चार्ट की नालिसिस आप कंडलिस्तिक पैटरन से नहीं कर पाओगे कप एन हैंडल बन गया राइजिंग वेज बन गया डिक्रीजिंग वेज बन गया एम बन गया डबलू बन गया एन वेज बन गया या इस ताइप के और भी बहुत सारी चीज़े हैं एन शोल्डर्स बन गया अपोजिट एन शोल्डर्स बन गया इनवाटेड वाला अब उसका भी मैं आपको थेयरी बता देता हूँ उसकी भी थेयरी आप जान लो कि ये हेड एन शोल्डर पैटरन है सर और ये हेड हो गया अब आप सूचते क्या हो कि हेड कि हेड एज शोल्डर्स कम्प्लिЬक हो गया अब यह इसी की डेफट देखते ओ आप यह इस की laptop देखते ओ तो यह तो तो तब बनेगा ना सर जब आप तो तब देखो जब यह पूरा बन जाएगा तब आपकी नजर में आएगा कि नहीं आएगा मैं आपको क्या सिखाता हूं अब आप देखिए मैं आपको क्या बतानी कोशिश करता हूं यह आपके हो गए 4 यह पॉइंट मार्केट यही यह मार्केट ऐसे यह चला मार्केट यहां से उपर ऊठने लगा आप यह यहां पर मार्केट को खरीदो यहां पर stop-loss रखो आप यहां तक जाओ इसके नीचे आगया आप trade को काटो फिर आप यहाँ पे नीचे घुसो यहां का stop loss रखो मालीजी यह 10 point है यह वाला पूरा आपका 20 point है यह भी आपका पूरा 20 point है और यह भी आपका पूरा 10 point है head and shoulders की यही परिवास्चा है , फिर market नीचे आगए आप फिर से इसको מार्किट करो यहां यहां मार्किट यहां से उठा आप यहां से मार्किट से नीचे आप यहां पे निकल गए आप यहां पे निकल गए फिर आप ने यहां पर ट्रेड लिया यहां का आपने इस तरीके से आपने आठ छे पॉइंट यहां पे निकाले पंद्रह पॉइंट यहां पे निकाले पंद्रह पॉइंट यहां पे निकाले पंद्रह पॉइंट यहां पे निकाले मैम प्लीज अपना माइक आफ कर दीजे प्लीज पंद्रह पॉइंट यहां पे निकाले पर निकाले आप टोटल कितना हो गया च्छे-छे-बारे फंद्रा-बारे 27 कि अगे करें अगे कि इसकी पटा कि अगे इसकी अगे कि कुछ भागा ना एक तब हम थोड़े ले इसके अगे आपने यहां पर 54 पॉइंट लिए गुड़े पचास निफ्टी का है पांच पचीस पचीस रुपए आपने कमांगी या पचीस सो पॉइंट या कुछ भी आप कर लो क्योंगी अब तो भी या जब पैटर्न बन जाएगा जब पैटर्न बन जाएगा तब तो दिखेगा न मैं तो पैटर्न के पहले बनने का ट्रेड बोला हूं पैटर्न बनने से पहले पैटर्न को ट्रेड कर दो इस pattern में आपका क्या-क्या बन रहा है देखो जी pattern में आपका क्या-क्या बन रहा है इस pattern में आपका क्या बन रहा है यहां पर call बन रहा है इस line पर call बन रहा है इस line पर put बन रहा है हुआ यह सिखाने की कोशिस कर रहा हूं कि आपको मार्केट को छोड़ना ही नहीं है भाई जाग क्यों पड़े हो चक्कर में W pattern चलो आईए देख लेते हैं W pattern या M pattern जो भी दोनों ही same है ultra-sitah कर दीजेगा तो same ही है W pattern पर आप आ जाओ यह W pattern बन गया जी W pattern का thesis क्या है W pattern की thesis है जब यह neckline टूटे की तब जाना है हर जब neckline टूटे की तब जाना भीया ठीक है तुमारी बात इसको कॉन trade करेगा इसको कॉन trade करेगा इसको कॉन trade करेगा इसको कॉन trade करेगा बनने तो W ABCD से लेके XYZ तक बनने दो आप मार्केट में सबको trade करना है सबको trade करना है सर ABCD से XYZ 1, 2, 3, 4 से 100 तक बनने दो आपको सबको trade करना ही है छोड़ना ही नहीं है जब W बनेगा पूरा तब देखा जाएगा पहले अभी market का W बना लेते हैं जो चला है पहले अभी market का W बना लेते हैं जो W चला है उस पर W करते है market को market आपको हमेशा बुला के पैसा देता है क्या आप में लेने की capacity है या नहीं है वो आपको decide करना है market हमेशा बुलाता है आओ जी पैसा ले लो आओ जी पैसा ले लो आओ मनुद जी पैसा ले लो आओ परदीब जी पैसा ले लो आओ रतनेज जी पैसा ले लो आओ रभी जी, आओ रोहिनी जी, आओ सचीन जी, आओ संदीब जी, सबको बुलाता है मार्केट, आओ शेक जी पैसा लेलो, बट क्या उस ताइम पे आप उस चीज को जज़ कर पा रहे हो, एक चीज को पकड़ दो सब, एक फार्मूला, एक इंडेक्स, मेरे से 6 महीने बाद म मैंने पिछली वीडियो जें बताया, पांस की मूविंग अवरेस को ट्रेड कैसे करना हूँ, बताया, आप लोग यूट्यूब पे जाके देखिएगा, बताया है मैं, यह रहा यूट्यूब का चैनल, सर, कोई भी आके न, अब देखिए मैं आपके कितने देर से क्लास कर रहा हूँ, सर, दो घंटे की क्लास हो गई, सर, कोई भी आपके कुछ भी नहीं बताने वाला है, सर, सब लोग के,